नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 14 दिसंबर सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। देश की संसद में सुरक्षा व्यवस्था में बड़ी चूक का मामला सामने आया है। लोकसभा में सुरक्षा उल्लंघन का वीडियो आया है, जिसमें देखा जा सकता है कि दो लोग दर्शक दीर्घा से अचानक कूदकर सांसदों के बीच पहुंच गए। जिन दो युवकों ने सुरक्षा घेरे का उल्लंघन किया है, उनमें एक का नाम सागर है। ये लोग सांसद के नाम पर लोकसभा विजिटर पास लेकर पहुंचे थे। इस मामले को लेकर कांग्रेस सांसद कार्ति चिदम्बरम ने कहा कि अचानक करीब 20 साल के दो युवक दर्शक दीर्घा से सदन में कूद गए। उनके हाथ में कनस्तर थे। इन कनस्तरों से पीला धुआं निकल रहा था। उनमें से एक अध्यक्ष की कुर्सी की ओर भागने की कोशिश कर रहा था। उन्होंने कुछ नारे भी लगाए। कनस्तर से जो धुआं निकल रहा था वो जहरीला भी हो सकता था। यह सिक्योरिटी ब्रीच का गंभीर मामला है, खासकर 13 दिसंबर को, जिस दिन 2001 में संसद पर हमला हुआ था। दिल्ली पुलिस के सूत्रों का कहना है कि घटना की तस्दीक की जा रही है। मामले में कई एजेंसियां पूछताछ कर सकती हैं। पंजाब के जीरकपुर में पुलिस ने गैंगस्टर करणजीत सिंह उर्फ जस्सा हप्पोवाल का एनकाउंटर कर दिया। पुलिस उसे इरादा कत्ल के केस में पिस्टल बरामद करवाने के लिए ले गई थी, लेकिन वह कस्टडी से भागने लगा। पुलिस ने पहले हवा में गोली चलाई और फिर उसके पैर में गोली मार दी। जख्मी हालत में उसे पकड़ लिया गया है, लेकिन वह जिंदा है या मर चुका है, इस बारे में कुछ स्पष्ट नहीं हुआ है। उसे छह गोलियां लगने की सूचना है। इस दौरान एक मुलाजिम भी जख्मी हो गया। जस्सा छह मर्डर केस में मोस्ट वांटेड है। एसजीटीएफ के एआईजी संदीप गोयल ने बताया कि फायरिंग जीरकपुर के पीर मच्छुल्ला में हुई। फायरिंग के दौरान एक पुलिस मुलाजिम भी जख्मी हुआ है। नवा शहर का रहने वाला जस्सा गैंगस्टर हरविंदर रिंदा और सोनू खत्री का करीबी है। पंजाब के डीजीपी गौरव यादव ने कहा है कि एजीटीएफ पंजाब की एक बड़ी कार्रवाई में गैंगस्टर जस्सा हप्पोवाल पुलिस हिरासत से भागने की कोशिश करते समय पुलिस कार्रवाई में घायल हो गया। उसे हाल ही में गिरफ्तार किया गया था और वह छह हत्या के मामलों और अन्य जघन्य अपराधों में शामिल था। साधारण कार्यकर्ता से प्रदेश के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर काबिज होने वाले भजनलाल शर्मा की सुरक्षा को लेकर पुलिस अलर्ट है। सुरक्षा कारणों के चलते भजनलाल शर्मा और उनके परिवार को फ्लैट से सरकारी गेस्ट हाउस में शिफ्ट किया गया है, जहां कड़े सुरक्षा इंतजाम के साथ उन्हें रखा गया है। सिविल लाइंस स्थित मुख्यमंत्री आवास में शिफ्ट होने तक भजनलाल शर्मा और उनका परिवार इसी गेस्ट हाउस में रहेंगे। संभावना जताई जा रही है कि 15 दिसंबर को शपथ ग्रहण समारोह के बाद भजनलाल शर्मा सिविल लाइंस स्थित सीएम आवास में शिफ्ट होंगे। दरअसल भजनलाल शर्मा अपने परिवार के साथ जवाहर सर्किल स्थित एक बिल्डिंग के फ्लैट में रहते हैं। ऐसे में सुरक्षा कारणों के चलते उन्हें परिवार सहित सहकार मार्ग स्थित सरकारी गेस्ट हाउस में शिफ्ट किया गया है।
राजस्थान में नई सरकार के शपथ ग्रहण की तैयारियां शुरू हो गई हैं। मुख्यमंत्री के रूप में भजनलाल शर्मा 15 दिसंबर को शपथ लेंगे। जयपुर के एसएमएस स्टेडियम में नई सरकार का भव्य शपथ ग्रहण समारोह होगा। हालांकि अभी आधिकारिक जगह और तारीख की घोषणा होना बाकी है। बताया जा रहा है कि इस शपथ ग्रहण में केंद्रीय शीर्ष नेतृत्व को आमंत्रित किया जाएगा। इनके साथ ही प्रदेश भर से कार्यकर्ताओं को इस शपथ ग्रहण समारोह में बुलाया जाएगा। बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित तमाम पार्टी के केंद्रीय नेताओं को आमंत्रित किया जाएगा। इसके अलावा संघ से जुड़े पदाधिकारियों को भी इस भव्य शपथ ग्रहण समारोह में आमंत्रित किया जा रहा है। बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व के भजनलाल शर्मा को मुख्यमंत्री बनाने का ऐलान कर सबको चौंकाने का तो काम किया ही, साथ ही यह भी संदेश दिया कि पार्टी में एक कार्यकर्ता भी मुख्यमंत्री के पद तक पहुंच सकता है। संघ और संगठन की पृष्ठभूमि से सीएम बनने के बाद विधायकों ने अपनी अपनी लॉबिंग शुरू कर दी। कोई संघ से संपर्क साध रहा है तो कोई वरिष्ठ नेताओं को फोन करके दावेदारी मजबूत कर रहा है। कई विधायक आला कमान के नजदीकी नेताओं को भी दिल्ली फोन कराने का प्रयास में जुट गए हैं ताकि मंत्री का पद मिल जाए। पार्टी सूत्रों के अनुसार सीएम के साथ करीब एक दर्जन मंत्रियों को भी शपथ दिलाई जा सकती है। इसलिए सीएम के नाम के साथ नए मंत्रियों की भी सूची तैयार की जा रही है। माना जा रहा है कि इस बार वरिष्ठ विधायकों के साथ नए चेहरों को भी मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा। इसमें जातिगत संतुलन रखा जाएगा। डमी अभ्यर्थियों के परीक्षा में बैठने के लगातार सामने आ रहे मामलों को रोकने के लिए कर्मचारी चयन बोर्ड ने फॉर्म भरने से लेकर परीक्षा के आयोजन तक में बदलाव की तैयारी शुरू कर दी है। चयन बोर्ड की भर्ती के लिए आवेदन करते समय अभ्यर्थियों के पास आधार नंबर जरूरी होगा। आधार वेरिफिकेशन के बाद ही आवेदन किया जा सकेगा। इसके साथ ही परीक्षा केंद्र पर प्रवेश से पहले फेस रिकॉग्निशन और बायोमेट्रिक सत्यापन किया जाएगा। इसके बाद ही परीक्षा में एंट्री मिलेगी। बोर्ड दोनों ही बदलाव जल्दी लागू करने की तैयारी में है। इसके लिए बोर्ड ने टेंडर प्रक्रिया प्रारंभ कर दी है। पिछले दिनों बोर्ड ने सांगानेर थाने में दो एफआईआर दर्ज करवाई थी। दोनों ही मामले डमी अभ्यर्थियों के परीक्षा में बैठने से जुड़े थे। एक एफआईआर में पंद्रह और दूसरे में छह अभ्यर्थियों के खिलाफ मामला दर्ज करवाया गया था। बारहवीं कक्षा के बाद किसी भी स्ट्रीम में पढ़ने वाले students short term skill courses कर सकेंगे। इस संबंध में यूजीसी ने गाइडलाइन जारी की है। कोर्सेज में artificial intelligence, cyber security, virtual reality, data science, cloud computing, machine learning आदि शामिल हैं। यूनिवर्सिटी व कॉलेज स्किल कोर्सेज संचालित करने वाले किसी भी संस्थान व इंडस्ट्री से टाई अप भी कर सकते हैं। यौगिक साइंसेज को भी शॉर्ट टर्म स्किल कोर्स से जोड़ा जाएगा। तीन से छः माह का कोर्स पूरा करने के बाद छात्रों को सर्टिफिकेट भी प्रदान किया जाएगा। इस कोर्स को करने के बाद स्टूडेंट्स को कम से कम बारह व अधिक से अधिक तीस क्रेडिट अंक दिए जाएंगे। इन कोर्स को करने के लिए छात्रों को एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट से जुड़ना होगा।
भीलवाड़ा जिले में एक 15 वर्षीय किशोरी को बहला फुसलाकर जंगल में ले जाकर रेप करने के आरोप में ग्रामीणों ने एक बिहारी युवक को पकड़ा और उसकी धुनाई करने के बाद पुलिस को सौंप दिया। मामला पंडेर थाना क्षेत्र का है। यहाँ एक 15 साल की किशोरी को बिहार निवासी मोहम्मद इरफान जंगल में ले गया और वहां उसका बलात्कार किया। गांव के कुछ ग्रामीणों ने युवक को जंगल में आपत्तिजनक हालत में देख लिया और दबोच लिया। उन्होंने गांव ले जाकर उसकी जमकर धुनाई की और बाद में पुलिस को सूचित किया। मौके पर पहुंची पुलिस ने युवक को गिरफ्तार किया है। पीड़िता ने पिता के आरोपी मोहम्मद इरफान के खिलाफ नाबालिग बेटी से बलात्कार का मामला दर्ज करवाया है। जयनारायण व्यास यूनिवर्सिटी में से पढ़ रहे स्टूडेंट के ऑनलाइन एग्जाम एप्लीकेशन की लेट फीस के साथ 19 दिसंबर तक आवेदन कर सकते हैं। इसमें यूनिवर्सिटी से जुड़े संभाग के जोधपुर, जैसलमेर, जालोर, पाली और बाड़मेर जिले के सत्र 2023-24 में होने वाली यूजी सेकंड फाइनल ईयर सहित PG final year, diploma course, self study वाले स्टूडेंट एग्जाम के लिए आवेदन कर सकेंगे। वहीं यूनिवर्सिटी के पाली, जालोर, बाड़मेर तथा जैसलमेर जिला से संबद्ध सभी महाविद्यालयों के 2023 के कोर्स की एलएलबी फाइनल ईयर की सप्लीमेंट्री परीक्षाएं 15 दिसंबर से शुरू होंगी, जिसका टाइम टेबल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। अब जल्द ही इनके प्रवेश पत्र भी जारी किए जाएंगे। स्टूडेंट के लिए खुद की एबीसी आईडी को ऑनलाइन परीक्षा आवेदन में दर्ज कराना अनिवार्य होगा। दौसा जिले के बांदीकुई में राशि डबल करने का झांसा देकर आर्मी जवान से साढ़े छब्बीस लाख से अधिक की ठगी करने का मामला सामने आया है। साइबर क्राइम थाना प्रभारी सोहन लाल ने बताया कि बांदीकुई उपखंड निवासी संजय सिंह पिलवाल अरुणाचल प्रदेश में भारतीय आर्मी में तैनात हैं। उन्होंने रिपोर्ट में बताया कि साइबर ठगों ने उसे पहले एक टेलीग्राम ग्रुप से जोड़ा, फिर उसके बाद एक कॉल आया जिस पर रजिस्ट्रेशन करने पर पैसे दोगुना होने का लालच दिया। पीड़ित ने पहले दस हजार रुपये की पहली किश्त ट्रांसफर की थी। ठगों ने संजय को विश्वास में लाने के लिए चौदह हजार एक सौ बयासी रुपये उसके खाते में डाल दिए। इस तरह पीड़ित संजय साइबर ठगों के झांसे में आ गया। पीड़ित ने लालच में आकर अलग अलग तारीख में छब्बीस लाख साठ हजार तीन सौ अड़तीस रुपये ठगों के खाते में ट्रांसफर कर दिए। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। अजमेर के अलवर गेट थाना अंतर्गत रेल अधिकारी के सोने मकान में चोरी की वारदात सामने आई है। चोर के द्वारा घर में घुसकर हजारों की नकदी व सोने चांदी के गहने लेकर फरार हो गया। मकान में लगे सीसीटीवी में चोर का फुटेज भी दिखाई दिया है। पुलिस के अनुसार चोरी की वारदात पाल बिचला निवासी संजय सिन्हा के मकान में हुई है। संजय परिवार सहित क्षेत्रपाल हॉस्पिटल गए थे। कुछ देर बाद लौटे तो घर के ताले टूटे और सामान अस्त व्यस्त था। घर में रखे करीब पैंतीस हजार रुपये नकदी व सोने चांदी के गहने चोरी हो गए। चोरी हुए माल की अनुमानित कीमत करीब दो से तीन लाख रुपए है। पुलिस ने मामला दर्ज कर चोर की तलाश शुरू कर दी है।